18वीं लोकसभा में स्पीकर पद को लेकर गहमागहमी जारी है। K Suresh को मैदान में उतारकर विपक्ष ने NDA सरकार को चुनौती दे दी है। इंडी अलायंस NDA को मात देने के लिए लगा हुआ है। इस बीच जैसे ही Mamata Banerjee की नाराजगी की खबर सामने आई तो तुरंत ही Rahul Gandhi ने मोर्चा संभाल लिया। आनन-फानन में उन्होंने Mamata Banerjee को फोन घुमाया और 30 मिनट तक बातचीत की। बताया जा रहा है कि K Suresh को स्पीकर उम्मीदवार बनाए जाने के बाद Mamata Banerjee की टीएमसी खफा हो गई थी। टीएमसी ने आरोप लगाया कि विपक्ष ने स्पीकर कैंडिडेट के लिए उनसे राय नहीं ली, जिसके बाद टीएमसी ने समर्थन पत्र भी साइन नहीं किया था। संख्या बल के हिसाब से पहले ही K Suresh Om Birla से पीछे हैं। ऐसे में Mamata Banerjee का साथ न मिलने उन्हें और भी कमजोर कर सकता है। लिहाजा Rahul Gandhi ने Mamata Banerjee की नाराजगी को दूर करने का जिम्मा उठाया। राहुल और Mamata Banerjee के बीच आधे घंटे तक फोन पर बातचीत हुई, जिसके बाद कहा जा रहा है कि टीएमसी इंडी अलायंस के कैंडिडेट K Suresh का समर्थन करेगी।